दोस्तों क्या आप फोन पे बिजनेस योज करते हैं अगर आप फोन पे बिजनेस योज करते हैं और आपके फोन पे बिजनेस में कोई भी आपको यहाँ पर पैसा रिसीव हुआ है जैसे मारे पास बहुत सारा पैसा यह रिसीव हुआ है तो अगर आप सोच रहे हैं कि यह पै आपना फोन पर बेजने से ओपन करना है ओपन करने के बाद इस तरीके से ओपन हो जाएगा यहां पर मिले का प्रोफाइल आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको देखने को मिले का बैंक एकाउंट आपको इस पर क्लिक करना है सबसे पहले अपन bank account यहाँ पर add कर दिजिए जो भी आपका bank account हो मैंने यहाँ पर अपना add करके रखा है add नहीं है तो यहाँ से आप add कर सकते है उसके बाद बैक आजाए बैक आने के बाद अब आपको अगर कोई भी पैसा भेजता है जैसे यह है आपका QR code तो अगर आपके इस QR code को कोई भी scan करके पैसा भेज देता है तो वो पैसा आपके यहाँ पर history में 100 होने लगता है जैसे यह कल हमें यहाँ पर 8 रुपे रिसीव हुए हैं यह 30 December को हमें 400 रुपे मिले हैं 29 December को हमें 500 रुपे यहाँ पर रिसीव हुए हैं तो यह सारे पैसे आपके बैंक में कब जाते हैं वही आपको यहाँ पर बताने वाले हैं सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ पैसे अपने फोन पर बिजनेस में ट्रांसपर करते हैं फिर आपको बताते हैं कि याकर कैसे आप क्या करेंगे तो यहां से मैं अपना phone page open कर चुका हूँ यहां पर store पर click करेंगे यहां पर हम यहां पर देखेंगे यह हैए वो store जिसे हमें पैसे बेजना यह हमारा store है सिवंटेक है तो pay now पर click करेंगे पे नओ पर click करने की बार यहां पर कुछ पैसे हम send कर देते हैं जैसे मा लेते हैं कि यहां पर हम 100 रुपय सेंड कर देते हैं उसके बाद प्रोशीड पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहां से पे करेंगे तो जैसे हम पे करेंगे अब यहां को देखने को मिलेगा जे पैसा हमारा चला गया है तो हमारे पास message भी आ चुका है कि आपके phone pay में आपको 100 रुपए receive हुए हैं आप यहां से बैक आते हैं चलते हैं अपने phone pay business में तो हमारा जो phone pay business है यह है इस पर क्लिक करेंगे तो अभी आपको देखने को मिलेगा हमारे पास यह आचुका है एक transaction जिसमें आपको बताया जा रहा है कि 100 रुपए आपके आच statement to be credit by 8 a.m. tomorrow 4th January 2023 यानि कि इसमें आपको बता दिया जाता है कि आपको जो यह transaction receive हुआ है एक रुपए का दो रुपए का दस रुपए का जितने भी रुपए का आपको यह receive हुआ है यह आपका next day settlement होगा settlement आपके जितने सारे transaction होंगे वो यहां पर 100 होंगे तो जैसे हम settlement पर यानि कि 7 रुपए 92 पैसे मिले हैं तो यह हमारे यहाँ पर settle हो चुके है यानि कि आपका यह statement है यह settle हो गया है आपके बैंक में चला गया है और जो आपका account आज आपको receive हुआ है वो अंगले दिन आपको यहाँ पर date दिखा दिया जाता है कि आपको यहाँ पर यह 4 जनवर इसके business में आपको पैसा receive होता है वो आपका अंगले दिन settlement हो जाता है आपके bank में settle हो जाता है क्योंकि यहाँ पर आपको बता भी दिया जाता है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो settlements पर click करके आप यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं जितना आपको amount receive हुआ है जैसे हमें December के महिने में यहां पर यह इतना सारा amount हमें receive हुआ है और यह सारा का सरा settle हो चुका है यानि कि हमारे bank में receive हो चुका है और जो आपका amount settle नहीं होगा तो आपको यहां पर मिलेगा settle now आपको इस पर click करना है तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि आपका ये वाला जो account है यानि कि ये वाला जो आपका amount है ये आपके bank में settlement अभी नहीं हुआ है और ये आपका अंगले दिन settlement हो जाएगा 8 a.m. में तो ये वो तरीका है ये वो आसान प्रोसेस है जहां से आपने phone पे business में जो आपको payment receive हुआ है वो अंगले दिन आपके bank में आपका receive हो जाएगा तो मिलते हैं next video में इस video के लिए इतना